तो क्या हाल है आप सभी के? बहुत दिनों से Poco X6 Pro, X6 Pro, X6 Pro का हाइप मैं सुन रहा था और फाइनली मैंने भी इसको परचेस करके मंगाया है फ्लिपकार्ट से, यही देखने के लिए कि ऑन पेपर में जो स्पेक्स ये बता रहा है वैसे रियल लाइफ में एक्सपीरियंस करने के बाद हमें वो फील मिलता है कि नहीं। मतलब कम बजट में फ्लैगशिप जैसा अपने को इस पर एक्सपीरियंस होता है या नहीं, देखते हैं क्या है कैसा है। और ये मैं अभी इसको 8 तारीख के ही परचेस किया हूँ, 2 दिन है, मतलब फर्स्ट 2 दिन में मेरा क्या एक्सपीरियंस रहा इस फ़ोन के साथ, क्या रहा, कैसा लगा, सब चीज़ आपको मैं बताऊंगा। हाँ, फ़ोन का डिटेल आपको ये चीज़ का नहीं बताऊंगा मैं कि कहाँ स्पीकर ग्रिल है, वॉल्यूम अप डाउन बटन की भी, ये सब आपने ऑलरेडी अनबॉक्सिंग्स के वीडियो में देख चुके होंगे। मैं सिर्फ आपको वही चीज़ बताऊंगा कि इस फ़ोन को यूज़ करके कैसा लग रहा है। मैंने रेसिंग ग्रे कलर ये ऑर्डर किया है और इसका पूरा एक्सपीरियंस कि ये कैसा लग रहा है, यूज़ कैसे करने में मज़ा आ रहा है कि नहीं आ रहा है, स्मूथ है कि नहीं है, मैं आपको पूरी चीज़ बताऊंगा। और सच कहूँ फ्रेंड्स, आप सभी को इस पोको सीरीज़ में, इस पोको फ़ोन में मैं पूरा सीरीज़ बताऊंगा, आपको हर चीज़ बताऊंगा कि अपडेट से पहले मेरा एक्सपीरियंस क्या था, अपडेट के बाद मुझे क्या लगा नहीं लगा, स्मूथनेस कितनी है, गेमिंग कैसा रहा, कैमरा कैसा रहा, मतलब हर चीज़ का एक डेडिकेटेड वीडियो मैं Poco X6 Pro के लिए बनाऊंगा। वो इसलिए क्योंकि मेजॉरिटी ऑफ लोग इस फ़ोन को लेके काफ़ी काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हैं कि हम इस फ़ोन में इन्वेस्ट करें या ना करें। मैं आपको बता देता हूँ, ये जो वेरिएंट है रेसिंग ग्रे कलर का है और ये eight G B two fifty six G B storage वाला फ़ोन है। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। तो सभी को नमस्कार, मेरा नाम है सत्यम और आप देख रहे हैं टील Youth चैनल। तो दोस्तों, बहुत दिन से ना मैं Poco X6 Pro, Poco X6 Pro जब से लॉन्च हुआ है ना, करीबन 2-3 महीना हो चुका है इसे लॉन्च हुए, और मैं इसके बारे में काफ़ी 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 तारीफ़ें सुन रहा हूँ कि फ्लैगशिप किलर है एकदम, मतलब, मतलब एक्सट्रीम गेमिंग आप इसमें कर सकते हो बहुत अच्छे से। इस, इसमें जो प्रोसेसर का यूज़ किया हुआ है वो स्नैपड्रैगन 8 जेन 2 के मुकाबले में है। ज़्यादा डिटेल में मैं इसके स्पेक्स की बात नहीं करूंगा क्योंकि ऑलरेडी आप लोगों ने इसके अनबॉक्सिंग वीडियो देख चुके हैं, लेकिन फिर भी मैं इसके जो मेन मेन हाईलाइट पॉइंट है मैं इसको बता देता हूँ। इसमें डायमेंसिटी का 8300 अल्ट्रा चिपसेट यूज़ की गई है, जिसका अंतुतु बेंचमार्क 13 मिलियन मतलब 13 लाख से भी ऊपर है, मतलब अक्रॉस 14 लैक्स के आसपास ये पहुंचता है, जो कि स्नैपड्रैगन 8 जेन 2 के मुकाबले में है। दूसरा, अगर मैं बात स्क्रीन की, जो Dolby Vision को सपोर्ट करता है और 1.5 के रेजोल्यूशन के साथ आता है, गोरिल्ला ग्लास का इसमें प्रोटेक्शन दिया हुआ है। और बॉडी की बात करूं तो ये प्लास्टिक है, थोड़ा ग्लॉसी है, लेकिन हाँ एक चीज़ है इसमें ना इतना मतलब आप वैसे टच बस कर दोगे आपका फिंगरप्रिंट इसमें भी आ जाता है। और ये जो कैमरा बम्प आप देख रहे हैं इसमें भी आप कहीं भी अगर आप टच कर दिए तो इसमें भी मतलब निशान आपके उंगलियों के फिंगरप्रिंट के आ जाते हैं, मतलब बार-बार आपको पूछना पड़ेगा, है ना। और अगर स्पीकर की मैं बात करूं तो इसमें ड्यूल स्पीकर है, एक नीचे में है, एक फ्रंट में ऊपर में दिया हुआ है। और भाई साहब आवाज़ की अगर मैं बात करूं तो बहुत ज़्यादा लाउड है, बहुत ज़्यादा लाउड है। मतलब अगर आप एक कमरे में बैठ के, एक हॉल में बैठ के अगर इसमें फुल वॉल्यूम में किसी कंटेंट को देख रहे हो तो देखने वाला यही, मतलब आजू बाजू वाले यही सोचेंगे कि भैया टीवी चल रहा है, मतलब बहुत तेज़ लाउड आवाज़ है। हाँ लेकिन ना मतलब वॉइस लाउड लाउड तो है, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि अनक्लियर है, लेकिन ना थोड़ा और बेटर हो सकता है। सॉफ्ट अगर कोई ऑप्टिमाइजेशन सॉफ्टवेयर इसमें अगर अपडेट आ जाए तो इसके आवाज़ को और बेटर की जा सकती है। तो अब मैं इसका पहला अपना फर्स्ट एक्सपीरियंस इसका गुड रहा है या बैड रहा है, यही मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। फ़ोन देखने में बहुत सुंदर है, बहुत प्यारा है, बॉक्सी स्टाइल दिया हुआ है, पतला है, थिन है, हल्का है, <clears throat> ज़्यादा भारी नहीं है। 5000 एम एच एस की इसमें बैटरी है, 67 वॉट की हाई स्पीड चार्जर है। देखो ये खुद बोल दिया, तो इसमें दिया हुआ है। दूसरी बात सबसे अच्छी चीज़, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट दिया हुआ है, तो आपका ये फट से अनलॉक हो जाता है। ये देखिए डिस्प्ले भी अच्छे खासे ब्राइटनेस के साथ आता है, देखिए आप, है ना। मतलब कि मतलब धूप वूप में आप बाहर निकले हो ना तो आपको ऐसा एहसास नहीं होगा कि भैया आप देख नहीं पा रहे हो, ठीक से जज नहीं कर पा रहे हो। बहुत बहुत ज़्यादा ब्राइट डिस्प्ले है, कलर बहुत अच्छे ये प्रोड्यूस करता है। कंटेंट देखने में आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं लगेगा कि आप एकदम किसी मतलब मिड रेंज फ़ोन में देख रहे हो और आपको मज़ा नहीं आ रहा है, ऐसा कुछ नहीं है। और कंटेंट के साथ इसकी वॉइस भी काफ़ी लाउड है, जो डॉल्बी एटमॉस को सपोर्ट करते हैं, Dolby Vision को भी ये सपोर्ट करता है। अब बात करें पोको में ये इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट तो आपको दिया ही है, इसके साथ बहुत अच्छी चीज़ ये लगी कि इसी में ही हार्ट बीट सेंसर भी दे रखा है फिंगरप्रिंट वाले में। अब आप इसको कैसे यूज़ करेंगे, देखिए रेट है ये नहीं है वो मैं सेकंड वाले में बताऊंगा, अभी फर्स्ट ओपिनियन मैं बता रहा हूँ कि कैसा लगा, क्या है, वाकई फैसिलिटी ठीक है नहीं है। ये देखिए इसमें दिया हुआ है हार्ट रेट सेंसर इनबिल्ट दिया हुआ है, जहाँ पर फिंगरप्रिंट वाला ये आप देख रहे हैं सेंसर लगा है, वहीं पर आपको अपना आ, कोई भी एक फिंगर लगाना है, वो आपकी रीडिंग लेना चालू कर देगा थोड़े देर में, है ना, कि आपका हार्ट रेट क्या है, कैसा है, किस टाइप का है। तो ये चीज़ मेरे को बहुत अच्छी लगी यार। अब कितना एक्यूरेट है, कितना क्या है, ये तो मैं आपको टेस्ट करके बताऊंगा, क्योंकि इसका मैं सीरीज़ वाइज पूरा वीडियो बनाऊंगा, हर हर चीज़ का डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा कि एक्सपीरियंस क्या रहा, कैसा रहा, कि सही है नहीं है, इसमें जो सेंसर है वो एक्यूरेट है कि नहीं है, कितना ऊपर नीचे इसका है, अपन मान सकते हैं नहीं है, तो ये चीज़ आपको मैं क्लियर कर दूंगा। अब दूसरे चीज़ों की अगर मैं बात करूँ तो इसमें जो processor दिया हुआ है डायमेंसिटी 83 अल्ट्रा। जब मेरे पास फ़ोन आया ना तो उसके बाद मैं इसको सेटअप करने के लिए जैसे ही सेटअप किया उसके बाद सबसे पहले मैंने इसमें BGMI, बीच बैगी 2 और jensing impact ये गेम को मैंने इंस्टॉल कर लिया। अब आप मैं दो दिन से ना काफ़ी jensing impact खेल रहा हूँ, मैंने अभी तक BGMI ट्राई नहीं किया क्योंकि jensing impact इतना स्मूथ चल रहा था भाई, इतना मज़ा आ रहा था। फ्रेम रेट बोल दो एक वन ट्वेंटी हर्ट्ज से ये ड्रॉप नहीं कर रहा था अपना, मतलब जो refresh rate है काफ़ी स्मूथ चल रहा था, बहुत अच्छा चल रहा था। ऐसा ऐसे कोई हीटिंग मतलब बहुत ज़्यादा नहीं लगी, एकदम नॉमिनल थी। लेकिन गेम की जो परफॉर्मेंस थी, आप आधा घंटा खेल लो, एक घंटा खेल लो, आप डेढ़ घंटा खेल लो, दो घंटा का, मैंने दो दो घंटे इसमें jensing impact खेले, लेकिन मजाल है कि गेम लैग हो जाए, नहीं। गेम की लोडिंग स्पीड, गेम का परफॉर्मेंस, ग्राफिक्स, हर जगह फ़ोन ने बेहतर परफॉर्मेंस दी है। मुझे बहुत अच्छा लगा। और मैं jensing impact इससे पहले नहीं खेला था, अभी खेलना चालू किया तो मेरे को इंटरेस्ट आ गया, तो <laughs> मैं उसी को ही खेलते रह रहा हूँ। दूसरी चीज़ मैं बता दूँ इसके विषय में जो मेरे को पसंद नहीं आई है वो है इसका हीट होना। हीट होना इन द सेंस चार्जिंग के टाइम में भी ये हीट होने लगता है। मेरे को समझ नहीं आया, मतलब चार्ज हो रहा है तो क्यों हीट हो रहा है यार, मतलब ना इसके ऊपर कवर लगे रहता है। हाँ मैंने आपको बताना तो भूल गया, कवर से याद आया, इस बॉक्स में इसके साथ ये केस भी मिलता है जो काफ़ी अच्छा है यार, स्ट्रॉन्ग है, एकदम बढ़िया क्वालिटी का पोको ने दिया है, जो मेरे को काफ़ी पसंद आया। और इसके साथ साथ ये 67 वॉट का चार्जर भी इसने दिया है इस प्राइस रेंज में। अलग से ऐसा नहीं कि चार्जर गायब कर दिया बाकी लोग की तरह नहीं, इस प्राइस रेंज में इसमें जो चार्जर भी दिया है काफ़ी अच्छा है। साथ में इसने एक अच्छी सी क्वालिटी वाली ये देखो केबल भी दी है, है ना, जो काफ़ी अच्छी है। ऐसा नहीं कि एकदम दो कौड़ी का लोकल टाइप का उठा के बस देना है, खाना पूर्ति करना है, ऐसा इसने नहीं किया है। इसका चार्जर भी काफ़ी क्वालिटी वाला है, अच्छा है। तो और बाकी कंपनियों को ना इससे सीखना चाहिए सच में। इतने पैसे लेने के बाद भी अगर आप नहीं दे रहे हो तो यार क्या कर रहे हो फिर, इससे सीखो। क्या क्या दिया है, साथ में ये भी दे दिया है, लेकिन यार चार्जर तो दिया है बॉस, पूरा दिया है, अच्छे से दिया है, ताबड़तोड़ दिया है, मज़ा आया। केस भी बहुत ज़ोरदार है। तो चलो इसकी बात अब साइड करते हैं, इसको भी साइड कर देते हैं। मेन मुद्दे में आते हैं कि फ़ोन फर्स्ट एक्सपीरियंस कैसा रहा। तो मेरे मैं इसको चार्ज में लगाता हूँ तो ये गर्म होता है। तो मैं यार काफ़ी सोचा ऐसा क्यों हो रहा है यार, मतलब चार्ज में तो नहीं होना चाहिए, परफॉर्मेंस कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, गेम लगा के खेल रहे हैं, कुछ कर रहे हैं तो गर्म होता तो समझ आता, लेकिन नहीं, चार्ज करते टाइम भी ये गर्म हो रहा है। और ये जो चार चार आपको ये बड़े बड़े बंग दिख रहे हैं कैमरा के, ये सिर्फ देखने के ही हैं बॉस। मैं आपको बता देता हूँ, इसमें तीन कैमरा है। एक, एक जो है ये फ्लैश है, 64 मेगापिक्सल का इसका मेन प्राइमरी कैमरा है। लेकिन मैं आपको बता दूँ कैमरा क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं है। अगर आप कैमरा के लिए फ़ोन परचेस करोगे तो मैं आपको पहले बता देता हूँ, आप इस फ़ोन को परचेस मत करना, कैमरा के लिए आपको बिल्कुल मज़ा नहीं आएगा। लेकिन हाँ, ऐसा नहीं है कि मैं उद्घोषणा कर दिया तो इसका हो सकता है कि यार पोको वाले हैं, शाओमी वाले हैं, कोई अच्छा अपडेट ले आए, ऑप्टिमाइजेशन दे दे और कहीं इसका कैमरा अच्छा हो गया तो फिर आप लोग बाद में मुझे बोलेंगे तो हाँ भाई, जब तक अपडेट नहीं आता है मैं कुछ नहीं कह सकता। लेकिन हाँ, मैंने आपको बताया कि हर चीज़ की इसकी डेडिकेटेड वीडियो मैं आपको बना के दूंगा, फिर चाहे गेमिंग की हो, कंटेंट वॉचिंग की हो, इसके प्रोसेसिंग कैसे कर रहा है वीडियो में, ये वो, मतलब हर बारीक से बारीक चीज़ जो डेली बेसिस में एक लोग मतलब मेजर करते हैं ना कि हाँ भाई ऐसा हो रहा है, वैसा हो रहा है, ऐसा फ़ोन चल रहा है, यहाँ गर्म हो रहा है, इस सिनेरियो में मैं आपको हर चीज़ की इसकी डेडिकेटेड वीडियो दूंगा। बटन वटन भी इसके बहुत अच्छे हैं, एकदम सॉफ्ट है, ज़्यादा वो नहीं है, बहुत भारी नहीं है। तो गेम खेलने के दौरान मैं आपको बताया बिल्कुल लैग नहीं किया मैंने। अभी इसमें jensing impact सिर्फ खेला है और उसको जब से खेलने लगा हूँ सिर्फ उसी को ही खेलने लग गया हूँ, दूसरे कोई गेम को अभी तक मैंने ट्राई नहीं किया है। अभी सिर्फ एक या दो ही दिन हुए हैं, अभी आगे और मैं लगातार खेलते रहूँगा, इसमें और चीज़ें देखूँगा किस टाइप से वर्क कर रही है, क्या है, कैसा है। और जैसे जैसा मेरा एक्सपीरियंस इस Poco X6 Pro को लेके होते जाएगा मैं आपसे साथ शेयर करते जाऊंगा। इवन मैं आपको ये भी बता दूं कि अभी बॉक्स से जब मैं फ़ोन को ओपन किया, बूट किया हूं, उसके बाद इसमें एक अपडेट आ रहा था, मैंने उस अपडेट को भी नहीं किया है। सिर्फ ये एक्सपीरियंस करने के बाद आउट ऑफ द बॉक्स 14 जो ये रन कर रहा है हाइपर ओएस के साथ में, तो बिना अपडेट के साथ साथ ये क्या है। और अब दो दिन हो चुके हैं मेरे को जो ये आउट ऑफ द बॉक्स जो ये आया था उसके साथ यूज़ करते हुए, अब ये मैं वीडियो बना लिया हूँ। अब इसके बाद मैं इसका नया जो अपडेट आया है उसको अपडेट करूंगा और उसको अपडेट करने के बाद फिर पूरी चीज़ें चेक करूंगा कि अपडेट करने के बाद कौन सी चीज़ें रिजॉल्व हुई, कौन सी चीज़ें और ज़्यादा बढ़ गई, कैसा हुआ, कहाँ कैमरा ठीक हुआ नहीं हुआ, वो पूरी चीज़ मैं आपको बताऊंगा। तो परफॉर्मेंस को लेके मेरे को ये फ़ोन बहुत ज़्यादा पसंद आया, स्मूथनेस को लेकर मेरे को बहुत ज़्यादा पसंद आया, लेकिन हीटिंग को लेके, बैटरी ड्रेनिंग को लेके मुझे ये पसंद नहीं आया और कैमरा को लेके तो और ज़्यादा पसंद नहीं आया है। उम्मीद करता हूँ कि Xiaomi वाले हाइपर ओएस में कोई अच्छा सा एक फिक्स अपडेट इसको देंगे जिससे इसमें इम्प्रूवमेंट होगी, इसके हीटिंग इशू को कंट्रोल किया जा सकेगा, इसके बैटरी ड्रेनिंग को कंट्रोल किया जा सकेगा और कैमरा को वेल ऑप्टिमाइज और कर दिया जाएगा जिससे यूज़र का एक्सपीरियंस बेटर हो। लेकिन जब तक अपडेट नहीं आएगा मैं इस बारे में तो नहीं कह सकता हूँ। लेकिन हाँ, अभी जो एक अपडेट इसमें पेंडिंग दिखा रहा है, जो मैं अभी बॉक्स से निकाला हूँ तो जो चल रहा है उसके साथ में, उसको मैंने नहीं किया है। अब उसको अपडेट करके देखता हूँ कि क्या चीज़ें फिक्स हुई है। वैसे उसमें जनवरी का सिक्योरिटी पैच एडेड है और उसके साथ साथ परफॉर्मेंस फिक्स का भी कुछ नोटिफिकेशन आया था। लेकिन आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ कि सॉफ्टवेयर अपडेट में कंपनियाँ लिखती बड़ी बड़ी है, लेकिन होता बहुत कुछ ऐसा है, बहुत कम ही चांस ऐसा रहता है कि चीज़ें अच्छी हो जाएँ, बढ़िया हो जाएँ। तो फिर भी क्योंकि नया फ़ोन है, लोगों के बीच इतनी हाइप बनी हुई है, हर लोग इसके ऊपर नज़र टिका के बैठे हैं, तो मुझे ऐसा लगता है। और पोको का जो हिस्ट्री रहा है अभी दो साल तीन साल का जो मदरबोर्ड डेड इश्यूज जो चल रहे थे उसको बड़ी मुश्किल से इन्होंने अभी पोको एक्स फाइव से ठीक किया हुआ है, तो वो और नहीं चाहेंगे कि ख़राब हो। फ़ोन की हाइप जो बरकरार है वो आगे भी बरकरार रहे, इसलिए मुझे ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं वे भी इस चीज़ को फिक्स करने के लिए काम वर्क कर रहे होंगे और जल्द ही कोई अपडेट प्रोवाइड कराएंगे। फ़िलहाल एक अपडेट है, उसको मैं कर लेता हूँ, फिर आपको बताऊँगा कि वो अपडेट करने के बाद इसमें क्या सुधार हुए हैं और सुधार नहीं हुए हैं तो और क्या-क्या चीज़ें इसमें बिगड़ी हैं। तो फ़िलहाल वीडियो में इतना ही फ्रेंड्स। ये था पोको X6 Pro, है ना। ये डब्बा भी बहुत प्यारा है यार, अच्छा बनाया है बॉस, है ना। तो इसकी लगातार डेडिकेटेड हर वीडियो आपको मिलेगी। मैं जैसा जैसा एक्सपीरियंस होते जाएगा मैं आपको बताते जाऊंगा, सॉफ्टवेयर अपडेट के पहले भी और सॉफ्टवेयर अपडेट के बाद भी। तो फिलहाल वीडियो में इतना ही, मैं मिलता हूं आपसे जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, सपोर्ट कीजिएगा। जल्द ही मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।